दोस्तों ओम नमः शिवाय। मैं हिमांशु शर्मा आपके अपने ही कार्यक्रम astro with sharma jee में आप सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। भोले बाबा को प्रसन्न करने के लिए, शिव जी को प्रसन्न करने के लिए हम सभी अपने अपने तरीकों से पूजा पाठ करते हैं, अलग-अलग प्रसाद चढ़ाते हैं, अलग-अलग फूल मालाएं चढ़ाते हैं, साथ ही साथ अलग-अलग चीज़ों से हम उनका अभिषेक भी करते हैं। चलिए फिर आज के कार्यक्रम में हम यह देखने जा रहे हैं कि किन अलग-अलग चीज़ों से शिव जी का अभिषेक करने से हमें किन किन चीज़ों की प्राप्ति होती है। चलिए फिर आज का कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। कार्यक्रम प्रारंभ करने के पूर्व आपसे एक बहुत ही छोटा सा आग्रह है, कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। चलिए फिर आज का कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। देखिए, जब हम शिव जी को दूध से स्नान कराते हैं तो इससे संतान की प्राप्ति होती है तथा मनोकामनाएं हमारी पूर्ण होती है। यदि हम शिव जी को, shivling को, भोले बाबा को घी से अभिषेक कराएं तो इससे वंश वृद्धि होती है। देखिए, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, मैं जो कहना चाहता हूं उसको समझिएगा। दूध से स्नान कराते समय मैं बोला था संतान प्राप्ति, जहां घी आया तो मैं बोला वंश वृद्धि। दूध it means may be baby boy और मे बी बेबी गर्ल, लेकिन घी it means वंश वृद्धि, पुत्र रत्न की प्राप्ति की मैं बात कर रहा हूं। दूध से स्नान कराने में संतान की प्राप्ति की बात कही गई है धर्मशास्त्र में, और घी से स्नान कराने में, घी से अभिषेक कराने में वंश वृद्धि की बात की गई है। बेसिक डिफरेंस है दोनों में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आज के कार्यक्रम को आगे लेकर चलते हैं। जल से स्नान करना कराने से, अभिषेक कराने से वृष्टि की प्राप्ति होती है। इसी प्रकार कुशा जल से यदि हम स्नान कराएं, कुशा होता है ना, पूजा करते समय हम उसमें बैठते हैं, पूजा करते समय एज अ रिंग हम उसे अपने हाथों में पहनते हैं, तो कुशा जल से स्नान कराने में रोग की शांति होती है, साथ ही साथ दुख कम होते हैं। इसी प्रकार से सरसों के तेल से अभिषेक कराने से रोग शांत होता है, साथ ही साथ शत्रुओं से मुक्ति मिलती है। देखिए, कुशा जल में मैं रोग के साथ दुख के अंत की बात किया था, सरसों के तेल के साथ मैं क्या बात कर रहा हूं, रोग तो इसमें भी जुड़ रहा है, लेकिन साथ ही साथ शत्रुओं से निजात। मुकदमा जैसा कोई प्रकरण आ जाए, पड़ोसी के साथ लड़ाई आ जाए, बॉस बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, सर्विस से रिलेटेड कुछ दिक्कत हो रहा है, तो वहाँ पे सरसों के तेल से अभिषेक कराना बहुत उचित होता है।
चलिए कार्यक्रम को आगे लेकर चलते हैं। इसी प्रकार से जो तीर्थ स्थल के जल हैं, तीर्थ स्थल के जल से प्रभु का अभिषेक कराने से, शिव जी का अभिषेक कराने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। और स्पेशली पवित्र जल में यदि गंगा जल से प्रभु का अभिषेक कराया जाए तो मोक्ष की प्राप्ति के साथ ही साथ ज्वर से भी, बुखार से भी, फीवर से भी निजात मिलता है। इसी प्रकार से दही से उनका अभिषेक करने पर वाहन की प्राप्ति होती है और भूमि भवन की प्राप्ति होती है। कलयुग में जिसको हम भौतिक सुख बोलते हैं ना, लग्जरियस वाली जो चीज़ें होती हैं, उन चीज़ों की प्राप्ति के लिए, उन चीज़ों के प्राप्ति के लिए शिव जी का दही से अभिषेक कराया जाता है। और कुछ बच गया क्या? हाँ, शहद बच गया, शहद, मधु, हनी। हनी से अभिषेक कराने पर, मधु से अभिषेक कराने पर पापों का नाश होता है। देखिए, पाप भी जो है ना वो दो तरह के होते हैं। एक ऐसा पाप होता है जो हमारे कुछ कर्मों से, सत्कर्मों से, पूजा पाठ से समाप्त हो जाते हैं। कुछ ऐसे पाप होते हैं जो नश्वर होते हैं, जिनका हमें परिणाम भोगना ही पड़ता है। तो जो ऐसे पाप होते हैं जो कटने वाले होते हैं, वह शहद से अभिषेक कराने से समाप्त हो जाते हैं। एक छोटी सी चीज मैं आपकी सेवा में और रखना चाहता हूं। आज के वीडियो का मास्टर स्ट्रोक चीज, आज के वीडियो का मास्टर स्ट्रोक चीज, अधिकतर गृहिणी, अधिकतर माता पिता अपने बच्चों को लेकर परेशान रहते हैं। सतबुद्धि का ना मिल पाना या मानसिक विकास का प्रॉपर रूप से ना होना, बच्चों का पढ़ाई में ध्यान ना लगना, मन भटकना, उनका गलत संगति में जाना, ऐसी परिस्थिति में, ऐसी परिस्थिति में महाशिवरात्रि से अच्छा कोई अल्टरनेट हो ही नहीं सकता है। आप शिव जी का अभिषेक कराएं दूध में थोड़ा सा शक्कर मिला के। सेंटेंस रिपीट करता हूं, दूध में शक्कर मिला के, शक्कर मिश्रित जल से, सॉरी, शक्कर मिश्रित दूध से शिव जी का अभिषेक कराने से बच्चों को सद्बुद्धि की प्राप्ति होती है। चलिए दोस्तों, अब समय है आज के कार्यक्रम के टिप ऑफ द डे का। आप महाशिवरात्रि के दिन कुछ करें या ना करें, सिर्फ दो मिनट के लिए शिव जी के मंदिर जाएं, तीन बिल्व पत्र और तीन शमी पत्र अवश्य ही आप शंकर जी को अर्पित करें, ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए। तीन बिल्व पत्र और तीन शमी पत्र। मेरा ऐसा पूर्ण विश्वास है कि आप यदि पूरी श्रद्धा के साथ इन उपायों को करेंगे तो आपकी मनोकामनाएं अवश्य ही पूर्ण होंगी, आपकी परेशानियां कम होंगी। मैं आपसे आग्रह करता हूं कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए फिर आपका दिन शुभ हो, इसी आशा के साथ मैं आज के कार्यक्रम को यहीं पर समाप्त करता हूं। अगले कार्यक्रम में फिर हम एक नए विषय वस्तु के साथ आपकी सेवा में हाजिर होंगे। आज के लिए दोस्तों जय श्री राम, ओम नमः शिवाय।